नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव Current Affairs Program में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। और इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, तो 18 से लेकर 24 नवंबर 2022 तक के जितने इंपॉर्टेंट current affairs हैं इसका कर लेने वाले हैं एनालिसिस, प्री और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से। और फटाफट बिना टाइम को वेस्ट करे बढ़ते हैं आगे, आ जाते हैं खाली स्लाइड पर। और खाली स्लाइड पर कौन होते हैं तो आप सभी को पता है, एक साहित्यकार। तो साहित्यकार के लिए कोड याद रखना कि भाला, भाला तो जानते होगे, भाला जेवलिन। तो भाला जो है वो चलाना किसको किसको आता है, तो एक तो आता है छत्तीसगढ़ी लोगों को, उसके बाद हल्बी लोगों को और भतरी लोगों को। तो ध्यान क्या रखेंगे, भाला चलाना किनको आता है, तो छत्तीसगढ़ी लोगों को आता है, हल्बी लोगों को आता है और भतरी लोगों को। अब इससे हम ज्वाइन करते हैं कोट्स को और बनाते हैं साहित्यकार। तो भाला से याद रखना है भाल चंद्र राव तैलंग। भाला से क्या है, भालचंद्र राव तैलंग। छत्तीसगढ़ी तो याद रखना छत्तीसगढ़ी हल्बी भतरी बोलियों का भाषा वैज्ञानिक अध्ययन जो है ये हुई इनकी रचना। तो साहित्यकार कौन है, भालचंद्र राव तैलंग। उनकी रचना क्या है, तो रचना है छत्तीसगढ़ी हल्बी भतरी बोलियों का भाषा वैज्ञानिक अध्ययन, ये इनकी रचना है। तो कोड क्या बताया था, भाला कौन चलाता है, तो छत्तीसगढ़ी हल्बी भतरी। और भाला से भालचंद्र राव तैलंग जो है साहित्यकार हैं। छत्तीसगढ़ी हल्बी भतरी बोलियों का भाषा वैज्ञानिक अध्ययन क्या है, इनकी रचना है। <coughs> सॉरी, अब आगे बढ़ जाते हैं। क्या करते हैं, सबसे पहले लास्ट जो current affairs का वीडियो था उसमें से कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं यार। क्या क्या क्वेश्चंस, तो पहला क्वेश्चन था देश का पहला जिला कौन सा है जहां मोतियाबिंद की वजह से दृष्टिहीन चिन्हांकित सभी लोगों का ऑपरेशन किए गए हैं। आपको याद होना चाहिए, अपन ने देखा था कबीरधाम।
अब जो अगला है वो क्या है? विश्व का पहला बैम्बू क्रैश बैरियर कहां निर्माणरत है, कहां अंडर कंस्ट्रक्शन है? तो वो कहां है भैया? बेमेतरा। ये हो गया। नेक्स्ट क्या है? राजनांदगांव में जो बीएनसी मिल है उसके जगह कौन सा उद्योग खुलेगा? तो याद रखना इसके जगह जूट उद्योग, इसको देखे थे अपन। और इसके बाद फाइनली लास्ट क्वेश्चन क्या था? बिलासपुर में आयोजित जो राउत नाचा महोत्सव है ट्वेंटी, 2022 का, वो कौन से क्रम का है? तो अपन ने क्रम देखा था फोर्टी फिफ्थ। चलिए अब इस बार के current affairs को क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले छत्तीसगढ़ को मिला है बेस्ट इनलैंड स्टेट और बेस्ट प्रोप्राइटरी फर्म का राष्ट्रीय पुरस्कार या नेशनल अवार्ड। अब समझते जाइएगा, पहले ये जो शब्द है ना इनलैंड, इसका मतलब किसी ऐसे क्षेत्र, अब स्टेट लिखा है तो राज्य कह दूं, किसी ऐसे राज्य से है जो कि सबसे पहले समुद्र से न लगा हो और ना ही किसी बाहरी सीमा से। तो ना तो किसी ओशियन सी को टच करे, ना तो किसी इंटरनेशनल बॉर्डर से, उसी क्या कहा गया है, इनलैंड स्टेट। तो छत्तीसगढ़ को, हमारे राज्य को ऐसा एक अवार्ड मिला है जिसका नाम है क्या, बेस्ट इनलैंड स्टेट और बेस्ट प्रोप्राइटरी फर्म। क्यों मिला है भाई? तो ये मिला है मत्स्य, अरे ये देखो, पालन या फिशरीज के लिए। तो फिशरीज या मत्स्य पालन के लिए छत्तीसगढ़ को बेस्ट इनलैंड स्टेट और बेस्ट प्रोप्राइटरी फर्म का नेशनल अवार्ड मिला है, राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। ठीक है भाई, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखते हैं। तो सबसे पहले ध्यान रखेंगे कि कब मिला है। तो आपको मैं बता दूं कि ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर 2022, 2022 क्या था इस दिन? तो इस दिन था विश्व मात्स्यिकी दिवस, या विश्व मत्स्यिकी दिवस को इंग्लिश में क्या कहेंगे, वर्ल्ड फिशरीज डे। तो 21 नवंबर 2022 विश्व मत्स्यिकी दिवस, वर्ल्ड जो फिशरीज डे था, उसी के अवसर पर छत्तीसगढ़ को ये अवार्ड मिला। अब नेक्स्ट क्या है, कहां मिला? तो ध्यान रखेंगे स्वामी विवेकानंद ऑडिटोरियम, ये है कहां पर? तो दुनेथा दमन, समझ गए, यूनियन टेरिटरी दमन दीव वाला। अच्छा, पिछले वीडियो में गलती से इंडिया में नंबर ऑफ स्टेट्स को 29 बोल दिया था, 28 है वो, असल में डीपीआर में ही गलत प्रिंट होके आ गया था, इसलिए ऐसा गलती हो गया, क्षमा चाहूंगा। ठीक है, एक स्टूडेंट ने पॉइंट आउट किया तब मैंने देखा तो मुझे भी लगा कि गलती हो गई है, तो मैंने कमेंट को पिन करा दिया था वहां पर। चलिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो कब मिला है? 21 नवंबर 2022 को मिला है। कहां मिला है? तो दमन में मिला है। ठीक है, क्यों मिला है? मत्स्य पालन फिशरीज के लिए। ठीक, तो ये जो बेस्ट इनलैंड स्टेट अवार्ड मिला है, उस अवार्ड के रूप में छत्तीसगढ़ को और क्या होगा, 10 लाख रुपए पुरस्कार मिलेगा और साथ में क्या मिलेगा, एक ठो मेमेंटो, स्मृति चिन्ह। और धमतरी जो जिला है, डिस्ट्रिक्ट है, उसमें एक ठो गांव है क्या, बगौद। ये नेशनल हाईवे नंबर 30 पर ही है, कुरुद से थोड़ा सा पहले। तो ये जो बगौद गांव है ना, उसी के मत्स्य पालन या फिशरीज का एक ठो फर्म है, नाम क्या है इसका, भारत बाला एक्वाकल्चर। उसको बेस्ट प्रोप्राइटरी फर्म जो है उसके रूप में क्या मिला है, 2 लाख रुपए और स्मृति चिन्ह। तो छत्तीसगढ़ एज अ स्टेट को क्या मिला है, बेस्ट इनलैंड स्टेट, जिसमें 10 लाख रुपए और मेमेंटो मिला है। और बगौद गांव जो है वहां का जो फर्म है, क्या नाम है, भारत बारा, बाला एक्वाकल्चर। तो भारत बाला एक्वाकल्चर, इसको बेस्ट प्रोप्राइटरी फर्म का अवार्ड मिला है, 2 लाख रुपए और स्मृति चिन्ह। क्लियर है। अब ये जो पुरस्कार है प्रदेश की ओर से जो मत्स्य विभाग है, डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज है, इसके संचालक श्री ए, ए बोल दिया गलती से, एन एस नाग, श्री एन एस नाग ने क्या किया है, ग्रहण किया है। क्लियर है। अब इसके साथ कुछ पॉइंट्स को मैं आप लोग को जोड़ना चाहूंगा जो कि एनालिसिस में आपकी बहुत मदद करने वाले हैं। पहला पॉइंट, हमारे यहां पर छत्तीसगढ़ को बेस्ट इनलैंड स्टेट जो है इसका अवार्ड क्यों मिला, क्योंकि हमारे यहां पर मत्स्य उत्पादन जो है, प्रोडक्शन जो है वो क्या हुआ, बढ़ गया। अब प्रोडक्शन कैसे बढ़ गया, तो हुआ क्या, फिशरीज को हम लोग किसका दर्जा दे दिए, एग्रीकल्चर या कृषि का। अब जैसे ही कृषि का दर्जा मिला क्या हुआ, तो तत्काल प्रभाव से कृषकों को जो बिजली बिल में छूट मिल रही थी वो छूट मिलने लग गई इनको भी, मत्स्य पालकों को। साथ में क्या हुआ, जो कृषकों को शून्य ब्याज दर पर लोन मिलता था, अब मत्स्य पालकों को भी वो लोन मिलने लगा। तो कुल मिलाकर क्या हो गया, इनका जो इनपुट कॉस्ट था वो आ गया कम। समझ में आया? तो जब इनपुट कॉस्ट कम हो गया तो कालांतर में आप समझ ही सकते हैं कि ये लोग उस क्षेत्र में और ध्यान देंगे, और मेहनत करने की कोशिश करेंगे, और मेहनत करेंगे और ध्यान देंगे, तो बट ऑब्वियस सी बात है कि प्रोडक्शन जो है, उत्पादन वो बढ़ेगा। अब उत्पादन बढ़ेगा तो ना सिर्फ पालकों को फायदा होगा बल्कि किसको फायदा होने वाला है, तो सरकार को भी, सरकार को अवार्ड मिल गया। क्लियर है? तो एक ये एनालिसिस ध्यान में रखना। इसके अलावा कुछ फैक्ट्स आपको मैं बताता हूं। तो फैक्ट्स में आपको ध्यान रखना है कि पूरे छत्तीसगढ़ में हम लोग जल क्षेत्र की बात करें ना, तो इकोनॉमिक सर्वे जो है उसके अनुसार 1.920 लाख हेक्टेयर इतना जल क्षेत्र है। कितना जल क्षेत्र है? 1.920 लाख हेक्टेयर का जल क्षेत्र है। इस जल क्षेत्र में से आपको ध्यान रखना है 94.38% जो जल क्षेत्र है ना उसे मत्स्य पालन के लिए विकसित किया जा चुका है, फिशरीज के लिए डेवलप किया जा सका है या चुका है। कितना? 94.38। ध्यान रखना है, पिछले साल के प्री में इस क्वेश्चन को पूछा था। ये डेटा हर बार इकोनॉमिक सर्वे में चेंज मिलेगा, कृषि वाले चैप्टर में मिल जाएगा आपको, ठीक है। मत्स्य पालन करके सेक्शन है उसमें, उसमें जाके देखिएगा, आपको पहले या सेकंड पेज में मिल जाने वाला है 94.38। अगर आप current affairs देखोगे ना तो ये दिखाता है कि लगभग 98% जल क्षेत्र को क्या है, मत्स्य पालन या फिशरीज के लिए डेवलप किया जा चुका है। लेकिन इकोनॉमिक सर्वे अभी क्या बता रहा है, 94.38। तो अपन को क्या याद रखना है, 94.38, क्योंकि current affairs से तो आप दावा पत्ती कर नहीं पाओगे, लेकिन इकोनॉमिक सर्वे से तो दावा पत्ती की जा सकती है ना। इसीलिए जो इकोनॉमिक सर्वे बोल रहा है, हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में जितना जल क्षेत्र है उसका 94.38% जो है वो मत्स्य पालन के लिए क्या किया जा चुका है, विकसित किया जा चुका है। अब एक क्वेश्चन और पूछता है, क्वेश्चन क्या पूछता है कि छत्तीसगढ़ राज्य जो है उसका जो जीएसडीपी है, सकल राज्य घरेलू उत्पाद, इस जीएसडीपी में मत्स्य पालन या फिशरीज का योगदान। तो ध्यान रखना, स्थिर मूल्य या कांस्टेंट प्राइस पर, समझ में आया कि नहीं आया, स्थिर मूल्य या कांस्टेंट प्राइस पर ये 2.27% है। तो छत्तीसगढ़ राज्य जो है उसकी जीएसडीपी सकल राज्य घरेलू उत्पाद में, समझ में आया कि नहीं आया, मत्स्य पालन या फिशरीज ये जो सेक्टर है, इस सेक्टर का योगदान कांस्टेंट प्राइस या स्थिर मूल्य पर कितना है, 2.27%। और ये जो डेटा है ये है वर्ष 2021-22 के लिए प्रस्तावित। समझ में आया कि नहीं आया? तो वर्ष 2021-22 के लिए जीएसडीपी में लगभग 2.27% योगदान फिशरीज या मत्स्य पालन सेक्टर जो है उसका क्या है, प्रस्तावित है या कह लो अनुमानित है, प्रपोज्ड है। कारण यह था कि जब ये इकोनॉमिक सर्वे रिलीज हुआ था उस समय वर्ष 2022 या 2021-22 ये जो फाइनेंशियल ईयर था वो कंप्लीट हुआ नहीं था। इकोनॉमिक सर्वे फरवरी 2022 में रिलीज हो गया था और खत्म कब होता है, 31 मार्च 2022 जो है इस दिन क्या खत्म होता है आपका, जो फाइनेंशियल ईयर है वो खत्म होता है। इसीलिए जब डेटा दिया 10-11 महीने का तो आगे क्या लगाना पड़ा, अनुमानित या प्रपोज्ड। समझ में आया कि नहीं आया? तो 21-22 के लिए कितना अनुमानित है, कितना प्रपोज्ड है, 2.27%। इतना डेटा आपको याद रखना है। अब इसको जरा क्या करते हैं अपन, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अपन इसको डिकोड करने की कोशिश करते हैं। तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे पहले प्री की बात करें तो छत्तीसगढ़ जो है उसको बेस्ट इनलैंड स्टेट और बेस्ट प्रोप्राइटरी फर्म जो है ये अवार्ड किस क्षेत्र में मिला है? तो मत्स्य पालन। कब मिला है? 21 नवंबर 22। कहाँ मिला है? स्वामी विवेकानंद ऑडिटोरियम दमन। क्लियर है ये बात? फिर पूछ सकता है कितना प्रतिशत जल क्षेत्र मत्स्य पालन के लिए विकसित है, 94.38। छत्तीसगढ़ का कुल जल क्षेत्र पूछेगा तो 1.920 लाख हेक्टेयर। उसके बाद यही पूछेगा इस क्षेत्र का जीएसडीपी में कितना योगदान अनुमानित है, प्रपोज्ड है 21-22 के लिए, तो 2.27% आपको क्या करना है, ध्यान में रखना। क्लियर है? तो यहां पर हुआ क्या, यहां पर हमने पूरा का पूरा पहला स्लाइड जो है इसको प्रॉपरली क्या कर लिया है, डिकोड कर लिया है। एग्रीकल्चर में इसको शामिल करने से जो फायदा हुआ है ये फैक्ट ऐसे जो है इसमें अपन काम में ले सकते हैं। क्लियर है? चलिए, तो यहां पर फर्स्ट स्लाइड हो जाता है फिनिश। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट देखते हैं कि हमारी छत्तीसगढ़ राज्य सरकार जो है उसके द्वारा एक योजना चालू गई, हाट बाजार क्लिनिक योजना। इस योजना पर क्या हो रहा है, तो world health organisation W H O जो है इसनो, इसने क्या किया है, तो इस योजना के लिए छत्तीसगढ़ सरकार जो है उसको क्या किया है, सराहा है। क्लियर है? थोड़ा सा इस योजना के बारे में आपको बता दूं कि ये जो योजना है ना, ये 2 अक्टूबर 2019 को स्टार्ट की गई। तो हाट बाजार क्लिनिक योजना 2 अक्टूबर 2019 को क्या की गई, स्टार्ट की गई। अब इस योजना में क्या होता है तो समझिएगा, छत्तीसगढ़ प्रॉपरली अगर मैं बात करूं तो बहुत ज्यादा वनांचल है, यहाँ पर फॉरेस्ट एरिया है, बहुत ज्यादा ग्रामीण क्षेत्र है। अब इन ग्रामीण क्षेत्रों में, वनांचलों में क्या है, हेल्थ फैसिलिटीज तो है नहीं बहुत ज्यादा। तो यहाँ के जो लोग हैं उनको क्या होता है कि छोटी सी बीमारी होती है तो भी उन लोग के पास इलाज कराने के लिए प्रॉपर फैसिलिटीज जो थे वो नहीं थे। क्लियर है? इवन शहरी स्लम्स, अर्बन स्लम्स की आप बात करो तो वहां पर प्रॉपरली लैब्स भी नहीं होते हैं क्या करने के लिए, ब्लड टेस्ट वगैरह करने के लिए, वैसे ही ग्रामीण क्षेत्रों में भी नहीं होते हैं। तो सरकार ने इस योजना को स्टार्ट किया 2019 में ये सोच के कि एटलीस्ट ग्रामीण क्षेत्र या वनांचल के जो लोग हैं हॉस्पिटल तो वहां पर नहीं है, लेकिन वहां पर हाट बाजार तो है जो साप्ताहिक रूप से वीकली लगता है, तो क्यों ना उसी हाट बाजार में क्या किया जाए, इनको मेडिकल फैसिलिटीज और डॉक्टर्स साथ में मेडिसिन जो हैं उसको फ्री में अवेलेबल करा दिया जाए। तो मेडिकल फैसिलिटी हो गया, डॉक्टर हो गया, मेडिसिन हो गया, ये सब फ्री में हाट बाजार में वीकली वार, वीकली मतलब साप्ताहिक तौर पर, वार्षिक बोल रहा था गलती से, वीकली मतलब साप्ताहिक तौर पर लोगों को क्या किया जाता है, अवेलेबल कराया जाता है। साथ ही में कुछ बेसिक ब्लड टेस्ट जो है वो भी यहां पर कंडक्ट किया जाता है, जैसे कि एनीमिया हो गया, इसका ब्लड टेस्ट हो जाएगा, मलेरिया हो जाएगा, टाइफाइड का हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? इसके अलावा शुगर का टेस्ट इसमें हो जाएगा, blood test sorry blood pressure जो है यहाँ पर नापा जा सकता है। तो ऐसी एटलीस्ट एकदम बेसिक फैसिलिटीज जो हैं वो भी यहाँ पर लोगों को मुहैया कराई जाती हैं। तो ये है सरकार का हाट बाजार क्लिनिक योजना। अब ये जो योजना है बड़ा ही इनोवेटिव है, ऐसी कोई योजना भारत के किसी दूसरे राज्य में चल नहीं रही है प्रॉपरली, और इसीलिए W H O World Health Organization जो है उसने छत्तीसगढ़ सरकार को सराहा और सराहते हुए क्या कहा कि ये जो योजना है ना, इसका जो लाभ है वो प्रदेश के अंतिम व्यक्ति मतलब दूरस्थ क्षेत्रों में, रिमोट एरियाज में रहने वाले लोगों को भी मिल रहा है। अब इसी अवसर पर हुआ क्या है तो मैं आपको बताता हूं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने हमारी इस हाट बाजार क्लिनिक योजना के ऊपर एक ठो डॉक्यूमेंट्री फिल्म जो है वो बनाई है। किसने बनाई है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने, जिसको मुख्यमंत्री जी ने, भूपेश बघेल जी ने क्या किया, रिलीज किया। ठीक है, अब ध्यान रखना डब्ल्यू एच ओ जो है उसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है? जिनेवा। अब ये जो जिनेवा है यहाँ पर इस फिल्म को क्या किया जाएगा, प्रदर्शित किया जाएगा, दिखाया जाएगा। तो देखो वैश्विक स्तर पर छत्तीसगढ़ का नाम कितना अच्छा होगा कि जिनेवा में बैठा व्यक्ति देख सकेगा छत्तीसगढ़ सरकार जो है दूरस्थ क्षेत्रों में, ग्रामीण वनांचल जो है वहां पर जो लोग हैं उनके लिए कितना बेहतरीन कार्य कर रही है। अच्छा ही बात है यार कि लोगों तक फायदा पहुंचे, सरकार का यही तो काम है और क्या है। क्लियर है ये? ठीक। अब देखिए हुआ क्या, आगे समझते हैं कि ये जो हाट बाजार क्लिनिक है ना, इसके माध्यम से अभी तक छत्तीसगढ़ में लगभग 62.5 लाख या उससे भी अधिक लोगों को, 62 लिखा है लेकिन 62.5 है एक्चुअली, 62.5 लाख या उससे अधिक लोगों को इलाज की सुविधा क्या है, दी जा चुकी है।
और साथ ही आपको ध्यान रखना है कि प्रदेश में सत्रह सौ अंठानवे, सेवनटीन हंड्रेड नाइंटी एट, मतलब मोटा मोटा अट्ठारह सौ हाट बाजार जो है उसमें लोगों को निःशुल्क जांच, उपचार और दवाइयां ऐसी सुविधाएं दी गई हैं। और अभी तक हमारे राज्य में कितने 1.28 लाख ऐसे क्लिनिक हैं, उनको क्या किया जा चुका है, आयोजित किया जा चुका है। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये न्यूज है प्री और मेंस दोनों के ही पॉइंट ऑफ व्यू से। अब अपन थोड़ा सा इसको डिकोड करते हैं और क्वेश्चंस को देखने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहला ही 30 वर्ड्स का मेंस का क्वेश्चन आपको पेपर नंबर 5 में देखने को मिल सकता है, जिसमें आपको हाट बाजार क्लिनिक योजना जो है ना, या क्लिनिक स्कीम है, इसके ऊपर कहेगा एक तो शॉर्ट नोट लिख दो। तो वो आपको बता दिया है मैंने कि कब स्टार्ट हुई है और क्यों स्टार्ट हुई है। उसके बाद जो सबसे आ, कहना चाहिए क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कह लो, तो वो जो क्वेश्चन है वो ये है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है उसने छत्तीसगढ़ की किस स्कीम को प्रेस किया है या सराहा है। तो आंसर क्या आएगा, हाट बाजार क्लिनिक योजना। आपको इसको ध्यान में रखना है। कुछ अप्लाइड क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, जैसे कई बार इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर्स पूछ लेता है, तो डब्ल्यू एच ओ कहां पर है, जिनेवा, इसको ध्यान रखना है। ठीक, चलिए तो इस न्यूज को यहीं तक अपन रखते हैं, इसके बाद फिर से आगे बढ़ते हैं। अब देखिए भाई नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट है एक कार्यक्रम है मोर मयारू गुरुजी, इसको क्या मिला है, स्कॉच सिल्वर अवार्ड। ठीक बात है, जरा समझने की कोशिश कोशिश करते हैं कि ये प्रोग्राम या ये जो कार्यक्रम है ये है क्या। तो असल में एक बच्चा लगभग 8 से 10 साल, बहुत जब वो छोटी उम्र में रहता है तब वो शिक्षक के साथ जुड़ा रहता है। जुड़ा तो बहुत लंबे समय तक रहता है, लेकिन ये जो शुरू के 8-10 साल है ना, ये बहुत ज्यादा क्रूशियल होते हैं। क्यों? क्योंकि इसी समय शिक्षक का जो पर्सनालिटी है उसका पूरा पूरा प्रभाव जो है वो किसके ऊपर पड़ता है, छात्र के ऊपर। और छात्र भी इस समय ऐसे एज में रहता है जो काफी तेज लर्निंग का एज रहता है, और छात्र जो है बहुत सारी चीजों को जल्दी जल्दी सीखता है। इंग्लिश में कहावत को सुने होंगे आप, children are like wet cement, whatever falls on them makes an impression. तो बस वही बात है कि बच्चे जो हैं इस एज में बहुत जल्दी शिक्षकों से सीखने की कोशिश करते हैं। तो यहां पर ना शिक्षकों की भी एक जिम्मेदारी होनी चाहिए। शिक्षकों की क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए कि सबसे पहले शिक्षक जो हैं उनको चाइल्ड राइट्स या बाल अधिकारों के बारे में प्रॉपर नॉलेज हो।
समझ में आया? तो चाइल्ड राइट्स या चिल्ड्रन राइट्स या बाल अधिकार जो हैं इसके बारे में क्या हो, इनको अच्छी खासी नॉलेज हो। साथ ही बच्चों से जब ये बात करें, बच्चों को जब पढ़ाएं तो भी बहुत सारी ऐसी चीज़ों का ध्यान में होना बहुत ज़रूरी है जिससे कि इनका जो पढ़ाना है वो और क्या हो सके, बेटर हो सके। तो इन सभी चीज़ों को सम्मिलित करके एक साथ मिला के, जिससे कि शिक्षकों को चाइल्ड राइट्स के बारे में पता चले, साथ में ऐसी चीज़ों के बारे में पता चले जिनको उन्हें बच्चों से बात करते वक्त या बच्चों को पढ़ाते वक्त ध्यान में रखना ज़रूरी है, टीचर्स के लिए एक ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाया गया है। और यही जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है ना, है क्या, मोर मयारू गुरुजी। तो ये ट्रेनिंग प्रोग्राम मस्त छोटा सा रहता है, दो से तीन घंटे का, और इसी ट्रेनिंग प्रोग्राम में बहुत ही इनोवेटिव इंटरैक्टिव तरीके से शिक्षकों को इन सब बातों को सिखा दिया जाता है। अभी तक आपको ध्यान रखना है कि इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारे राज्य के लगभग टू थाउजेंड, दो हज़ार से ज्यादा शिक्षकों को क्या किया जा चुका है, प्रशिक्षित किया जा चुका है। क्लियर है ये? अब ये जो कार्यक्रम है इसको संचालित कौन कर रहा है, तो है छत्तीसगढ़ राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग। छत्तीसगढ़ राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा मोर मयारू गुरुजी इस कार्यक्रम को चलाया जाता है। इसको स्कॉच अवार्ड मिला है। कार्यक्रम क्या है मैंने आपको समझा दिया। एक अप्लाइड क्वेश्चन इसमें से बन जाता है, वो ये है, छत्तीसगढ़ राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग जो है इसकी अध्यक्ष कौन है, तो श्रीमती तेज कुंवर नेताम जी इनकी अध्यक्ष हैं, अध्यक्षा भी कह सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखना है। अब एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो फिर से पेपर नंबर पांच जो है उसमें आपको मोर मयारू गुरुजी इस कार्यक्रम के बारे में थर्टी वर्ड्स में शॉर्ट नोट लिखने को कह सकता है। तो एक क्वेश्चन हो गया। अब एमसीक्यू के फॉर्म में देखोगे तो क्या हो सकता है, पूछेगा कि इस कार्यक्रम को कौन चला रहा है, तो छत्तीसगढ़ राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा चलाया जाता है। ये कार्यक्रम किससे संबंधित है, तो याद रखना टीचर्स के ट्रेनिंग से संबंधित है ये। अगला क्वेश्चन क्या बन सकता है कि स्कॉच सिल्वर अवार्ड निम्न में से किन कार्यक्रमों को मिला है, आंसर क्या आना चाहिए, मोर मयारू गुरुजी कार्यक्रम। इसके अलावा क्या क्वेश्चन बन सकता है, छत्तीसगढ़ राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग जो है उसके अध्यक्ष कौन है या अध्यक्षा कौन है कह लीजिए, तो आंसर क्या होना चाहिए, श्रीमती तेज कुंवर नेताम। तो इतने सारे क्वेश्चंस जो हैं वो इस स्लाइड में बन सकते हैं। और इसी के साथ हम लोग आ जाते हैं इस current affairs के आखिरी स्लाइड पर, और इसमें हमको ध्यान देना है कि हमारा जो स्टेट है छत्तीसगढ़, समझ में आया, उसका जो स्टेट प्लानिंग कमीशन है, Chhattisgarh state planning commission, Chhattisgarh राज्य योजना आयोग, इसको जो सतत विकास लक्ष्य सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं उनको बहुत ही प्रभावी या इफेक्टिव तरीके से क्रियान्वित या एग्जीक्यूट करने के लिए गवर्नेंस के फील्ड में स्कॉच ऑर्डर ऑफ मेरिट इस पुरस्कार से नवाजा गया है। समझ में आया? तो ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ स्टेट प्लानिंग कमीशन जो है, छत्तीसगढ़ राज्य योजना आयोग, उसको गवर्नेंस के सेक्टर में जो एसडीजी हैं, सतत विकास लक्ष्य, उनको प्रभावी तरीके से क्रियान्वित करने के लिए, इफेक्टिव तरीके से क्या करने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए क्या किया गया है, तो स्कॉच ऑर्डर ऑफ मेरिट इस पुरस्कार को दिया गया है। ध्यान रखना, अब ये जो पुरस्कार है वर्चुअल समारोह में क्या हुआ, राज्य योजना जो आयोग है इसके मेंबर सेक्रेटरी बोलते हैं सदस्य सचिव को, हैं कौन, तो श्री अनूप कुमार श्रीवास्तव जी, इनको प्रदान किया गया या इनको दिया गया। क्लियर है? तो ध्यान रखना, स्कॉच अवार्ड जो है ना वो एक स्वतंत्र संगठन, इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दिया जाता है। किसको दिया जाता है? तो व्यक्ति को दिया जा सकता है, परियोजनाओं को दिया जा सकता है, संस्थानों को दिया जा सकता है, जो कि भारत को एक बेहतर राष्ट्र या एक बेहतर नेशन बनाने के लिए क्या कर रहे हैं, अतिरिक्त प्रयास कर रहे हैं, ऐसे लोगों को दिया जा सकता है। अब हेल्थ सेक्टर से संबंधित अगर कोई ऐसे आ जाए तो ये पॉइंट यूज हो सकता है कि छत्तीसगढ़ में एसडीजी जो है उसके प्रभावी तरीके से उसको क्या किया जा रहा है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को क्रियान्वित किया जा रहा है। ठीक है, इसीलिए जो राज्य योजना आयोग है उसको क्या मिला है, Skoch merit of silver award जो है वो दिया गया है। प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करोगे तो सीधा सीधा क्वेश्चन क्या बनता है कि स्कॉच ऑर्डर ऑफ मेरिट निम्न में से किसको मिला है, ध्यान रखना छत्तीसगढ़ राज्य योजना आयोग। सेकंड क्वेश्चन पूछ सकता है किस सेक्टर में, गवर्नेंस। थर्ड पूछेगा क्यों, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उसके इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन के लिए या इफेक्टिव एग्जीक्यूशन के लिए, प्रभावी तरीके से क्या करने के लिए, क्रियान्वित करने के लिए। क्लियर है? तो यहाँ पर कंटेंट जो है इस वीक का हो जाता है खत्म। कुछ खास बहुत ज्यादा नहीं था, लेकिन जितना इंपॉर्टेंट था उसको हमने डील कर लिया है। आगे क्वेश्चंस हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, छत्तीसगढ़ सरकार की हाट बाजार क्लिनिक योजना को किस अंतरराष्ट्रीय संस्था द्वारा सराहा गया है? तो ये हो गया पहला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, तो हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा कौन से कार्यक्रम का चयन स्कॉच सिल्वर अवार्ड्स के लिए हुआ है?
अगला क्वेश्चन क्या है? श्रीमती तेज कुंवर नेताम वर्तमान में कौन से आयोग की अध्यक्षा हैं? और फाइनली आपको ध्यान रखना है क्या, बेस्ट इनलैंड स्टेट और बेस्ट प्रोप्राइटरी फर्म जो है इसका राष्ट्रीय पुरस्कार छत्तीसगढ़ को किस क्षेत्र में प्रदान किया गया है? क्लियर है? तो इतने क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को देखिए और क्या करिए तो कमेंट सेक्शन में करिए आंसर इनको। ठीक है, चलिए, तो आई होप ये वीडियो प्रॉपरली आप सभी को समझ में आ गया होगा और मैं मिलूंगा आप सभी से अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.